Hello friends, welcome to Exam Topper. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम साइंस के इंपॉर्टेंट टॉप थर्टी एमसीक्यू डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये साइंस की सीरीज़ का पार्ट फिफ्थ है। साइंस से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं जो कि आपके आने वाले railway NTPC, group D, SSC CGL, CHSL, MTS bank और आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है या आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे। ये क्वेश्चन और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं और बार बार रिपीट होते हैं। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। ये साइंस का फिफ्थ वीडियो है, तो आइए शुरू करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सिस्मोग्राफ क्या रिकॉर्ड करता है? तो बताइए, सिस्मोग्राफ जो है किसका रिकॉर्ड करता है? वह करता है भूचाल का। ठीक है, भूकंप की तीव्रता और अवधि का पता लगाने के लिए जो है सिस्मोग्राफ का इस्तेमाल किया जाता है और इस यंत्र के जरिए धरती में होने वाली हलचल का ग्राफ बनाया जाता है, जिसे क्या कहते हैं? सिस्मोग्राफ। इसके आधार पर जो है गणितीय पैमाना या फिर रिएक्टर पैमाना, उसके जरिए भूकंप की तरंगों की तीव्रता, भूकंप का केंद्र और इससे निकलने वाली ऊर्जा का पता लगाया जाता है। याद रखिएगा दोस्तों। हमारा सेकंड क्वेश्चन है, दूध का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात किया जा सकता है, किससे किया जाता है? तो वह है लैक्टोमीटर। दूध का जो आपेक्षिक घनत्व है लैक्टोमीटर के द्वारा ज्ञात किया जाता है, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वायुमंडलीय दबाव किससे मापा जाता है? तो वायुमंडलीय दबाव जो है बैरोमीटर से मापा जाता है। बात अगर करें हम हाइड्रोमीटर की दोस्तों, तो द्रव घनत्व मापी या फिर उत्प्लव घनत्व मापी या फिर हाइड्रोमीटर, ये क्या होता है? वह यंत्र है जिससे बिना किसी गणना के द्रवों के घने द्रवों के जो है घनत्व पढ़े जा सकते हैं। और इन यंत्रों की ओर वैज्ञानिक का ध्यान अत्यंत प्राचीन समय से था और इस बात का प्रमाण मिलते ही आर्किमिडीज ने जो है इनकी जानकारी दी थी। यानी कि अगर आपसे पूछा जाए हाइड्रोमीटर से क्या मापा जाता है, तो द्रवों के घनत्व इससे पता लगाया जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें किसकी, बताइए, तो वह है नेक्स्ट हाइग्रोमीटर। क्या है? हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर जो है क्या करता है? ये वायुमंडल के आर्द्रता नापने के साधनों को क्या करता है, मापते हैं उससे, हाइग्रोमीटर से, या फिर आप कह सकते हैं आर्द्रता मापी। आर्द्रता मापी या फिर हाइग्रोमीटर जो कि इस्तेमाल किया जाता है वायुमंडल की आर्द्रता नापने के लिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें किसकी, क्या दिया हुआ है इसमें? नैनोमीटर। नैनोमीटर क्या होता है बताइए? तो नैनोमीटर जो है क्या होता है, मीट्रिक प्रणाली में एक लंबाई की इकाई है। ठीक है, जो एक मीटर किसके बराबर होती है बताइए? टेन की पावर माइनस नाइन के। ठीक है, ये कोई यंत्र नहीं है, ये क्या है, मीट्रिक प्रणाली में एक लंबाई की इकाई है, याद रखिएगा।
हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? क्या मापते हैं मैनोमीटर से? तो मैनोमीटर किस लिए यूज़ किया जाता है? गैसों के दाब के लिए। ठीक है, मैनोमीटर जो है एक ऐसा यंत्र है जिसकी सहायता से दाब का मापन किया जाता है। और ये यंत्र क्या है? यू आकार जो होता है ना, यू आकार, यू आकार की नली से बनाया जाता है। और फिर इस नली में कुछ द्रव भरा होता है। अधिकतर जो है इस द्रव के रूप में मरकरी का उपयोग किया जाता है। क्यों? क्योंकि मरकरी का क्या होता है? घनत्व उच्च होता है। याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिक दबाव की इकाई क्या है? तो पारिस्थितिक दबाव की इकाई है बार। क्या है दोस्तों? बार है। याद रखिएगा। हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन है, जल अपघटन में ऊर्जा किस रूप में उत्पन्न होती है? तो जल अपघटन में ऊर्जा किस रूप में उत्पन्न होती है? वह होती है ऊष्मा के रूप में। ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिविटी मापी जाती है, किसमें मापी जाती है? तो वह है गाइगर काउंटर से। याद रखिएगा। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो Exam Topper को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर करना ना भूलें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक अभिक्रिया में निम्न प्रभावित होता है। तो रासायनिक जो अभिक्रिया होती है उसमें क्या प्रभावित होता है? वह होता है इलेक्ट्रॉन। ठीक है, किसी रासायनिक अभिक्रिया में ना तो द्रव्यमान नष्ट होता है ना ही बनता है, केवल पदार्थों का जो है परिवर्तन होता है। और परंपरागत रूप से उन अभिक्रियाओं को ही रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं जिनमें रासायनिक बंधों को तोड़ने या बनाने में इलेक्ट्रॉनों की गति जिम्मेदार होती है। याद रखिएगा दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो तत्वों की परमाणु संख्या समान है किंतु इनके गुण भिन्न भिन्न हैं, ये क्या कहलाते हैं बताइए? तो उन्हें कहा जाता है आइसोटोप। क्या कहलाते हैं? आइसोटोप या फिर समस्थानिक। समस्थानिक जो है एक ही तत्व के परमाणु जिनकी परमाणु जो संख्या है समान होती है, परंतु परमाणु भार जो है क्या होता है? अलग अलग होता है, उन्हें क्या कहा जाता है? समस्थानिक। इनमें जो है प्रत्येक परमाणु में समान प्रोटॉन होते हैं, जबकि न्यूट्रॉन की जो संख्या है वह रहती है अलग अलग, और इस कारण जो है परमाणु संख्या तो समान रहती है लेकिन जो परमाणु का द्रव्यमान है अलग अलग हो जाता है। ओके दोस्तों, हमारा टेंथ क्वेश्चन है, नीला थोथा क्या है बताइए, क्या कहलाता है? तो वह कहलाता है कॉपर सल्फेट। ठीक है, नीला थोथा या फिर तूतिया या फिर कॉपर सल्फेट, ये जो है अकार्बनिक यौगिक है, जिसके फॉर्मूले की अगर बात करें तो फॉर्मूला होता है सी यू एस ओ फोर। क्या होता है? C U S O four, और इसे क्या कहते हैं? Cupric sulphate. इसके अलावा कॉपर सल्फेट जो है कई यौगिकों के रूप में पाया जाता है जिनमें क्रिस्टलन जल की मात्रा अलग-अलग होती है। याद रखिएगा दोस्तों।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्वानिन तथा साइटोसिन के बीच में कितने हाइड्रोजन बंध होते हैं? तो ग्वानिन और साइटोसिन के बीच में कितने हाइड्रोजन बंध होते हैं? वह होते हैं दोस्तों तीन। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंपिंग जीन की खोज किसने की थी? तो बताइए उनका नाम क्या है? जंपिंग जीन की खोज किसने की थी? वह थे मैकक्लिनटॉक। ठीक है, मैकक्लिनटॉक ने जो है जंपिंग जीन की खोज की थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिस्टी सहायक है, किसमें सहायक है बताइए? तो वह होता है श्वसन में। ओके, हमारा फोर्टीन क्वेश्चन है, परख नली में डीएनए का संश्लेषण किसने किया था? तो परख नली में डीएनए का संश्लेषण किसने किया था? वह थे कॉर्नबर्ग। कौन थे? कॉर्नबर्ग, याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए की श्रृंखलाएं बंधी होती हैं, किससे बंधी होती है बताइए? तो वह है हाइड्रोजन बंध से। ठीक है, डीएनए जो है जीवित कोशिकाओं के गुणसूत्रों में पाए जाने वाले तंतुनुमा अणु को डीएनए यानी कि डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल कहते हैं और इसमें जो है आनुवांशिक कूट निबद्ध रहता है। इसके अलावा डीएनए जो है इसकी संरचना कैसी होती है? घुमावदार सीढ़ी की तरह। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन जंतुओं में काइटिन युक्त बाह्य कंकाल होता है? तो वह कौन है? वह कहलाते हैं कीट। ठीक है, कीटों में जो है क्या होता है? काइटिन युक्त बाह्य कंकाल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑर्थोपोडा जंतुओं में हल्का नीला रुधिर किसके कारण हो सकता है? तो ऑर्थोपोडा जंतुओं में जो हल्का नीला रुधिर होता है वह किसके कारण होता है? वह होता है हीमोसाइनिन के कारण। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्तविक सिलोम किसमें एक चीर के रूप में बनती है? तो वह है मीसोडर्म। ठीक है, हमारा नाइनटीन क्वेश्चन है दोस्तों, गमन के लिए नालपाद किन में होते हैं? तो वह कहलाते हैं इकाइनोडर्मेटा। ठीक है, इकाइनोडर्मेटा में जो है गमन इसके नालपाद पाए जाते हैं जो खोखली नालिकार प्रवर्त होते हैं। इनमें भोजन पकड़ने, उत्सर्जन और परिसंचरण के लिए जल संवहन तंत्र होता है। ओके दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके द्वारा प्रेषित जंतु वर्गीकरण को कृत्रिम कहा जा सकता है? तो वह कौन कहलाते हैं? उन्हें कहा जाता है लीनियस। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रतिबंध एंजाइम की खोज किसने की थी? तो उनका नाम क्या है बताइए? वह थे स्मिथ और नॉर्थन्स ने। किसकी खोज की थी? प्रतिबंध एंजाइम की, याद रखिएगा। और दोस्तों ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए Exam Topper को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्परिवर्तन किस में होते हैं? तो उत्परिवर्तन किस में होते हैं? वह है सिस्ट्रॉन्स में, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लुप्त बोध उत्परिवर्तन का एक उदाहरण है, बताइए क्या है? तो वह है हंसियाकार रुधिराणु एनीमिया, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्राणघातक उत्परिवर्तन में किस एंजाइम का संश्लेषण नहीं होता? तो वह क्या है बताइए? वह है आरएनए पॉलीमरेज, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रोमोसोम की संरचना में कौन भाग लेते हैं? तो क्रोमोसोम की संरचना में कौन भाग लेते हैं? वह होते हैं डीएनए और प्रोटीन, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 26, निम्न में से कौन कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है? तो इनमें से बताइए कौन सा कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है? वह है दोस्तों कंपाइलर, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कंप्यूटर का भाग या फिर घटक नहीं है? बताइए इनमें से कौन सा नहीं है? तो वह है दोस्तों बेसिक यूनिट, ठीक है। ट्वेंटी एट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन सी एक यंत्र सामग्री नहीं है? तो वह क्या है? वह कहलाती है प्रचालन तंत्र। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बाइट कितने बिट्स के बराबर होता है? तो एक बाइट कितने बिट्स के बराबर होता है? वह होता है एट के। हमारा लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कंप्यूटर की स्मृति का मापन किया जाता है, किसके द्वारा किया जाता है बताइए? तो वह है बीट्स के द्वारा। क्या किया जाता है? कंप्यूटर की स्मृति का मापन, याद रखिएगा। तो दोस्तों ये थे साइंस के important top thirty MCQ most important question. I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और Exam Topper को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much दोस्तों।